Hello student, welcome to my channel shravan lecturer. Finally UP board exam ने Class 10 English का भी मॉडल पेपर जारी कर दिया है और आज मैं आपको बताऊंगा कि आखिर 2022 बोर्ड एग्जाम में English का पेपर कैसा आने वाला है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। आपका जो English का पेपर है उसमें काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किया गया है, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को लास्ट तक देखना है, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले यहाँ पूर्णांक आपका 70 मार्क का रहेगा और ये जो है 2021-22 के लिए है और English का मॉडल पेपर है। देखो आपके पास 3 घंटे 15 मिनट आपके पास समय रहता है, आपको 3 घंटे पेपर को सॉल्व करना है, 15 मिनट पेपर को पढ़ना है। यहाँ 3 पॉइंट दिया हुआ है जो आपको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। थोड़ा सा पॉइंट्स आपको पढ़ लेना है। फिर आप देखो यहाँ सेक्शन ए यानी कि सेक्शन ए में जाना है। यहाँ आपका लिखा हुआ है read the following passage carefully and answer the questions given below. ये आपका अनसीन पैसेज है लेकिन लिखा नहीं है और आपको इसे केयरफुली पढ़ना है, फिर आपको इसका आंसर भी देना है, ठीक है। यहाँ देख सकते हो जैसा कि लिखा हुआ है dolphins are regarded as the friendliest creatures in the sea and stories of them helping drawing, uh, sailors have been common since Roman times. देखो ये आपका एक पैसेज है और अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो फिर आप लोग समझ पाओगे। The more we learn about dolphins, ठीक है, इसको आपको पहले आपको केयरफुली पढ़ना है, थोड़ा सा आपको हिंदी ट्रांसलेट भी कर लेना है। अगर आपका हिंदी ट्रांसलेट तेज नहीं है तो फिर हो सकता है आप इसे ना कर पाओ। अब देखो यहाँ आपको 4 क्वेश्चंस देगा, पहला 3 मार्क का, फिर 3 मार्क का, फिर 2 मार्क का, फिर 2 मार्क का, यानी कि 10 मार्क का आपका यही क्वेश्चंस आएगा। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सारे ये जो आपके 4 क्वेश्चंस हैं इसी का पूरे का आंसर आपको इस पैसेज में मिल जाएगा। अगर आप केयरफुली पढ़ोगे तो फिर आपको इसका आंसर भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इसको सॉल्व करना घर पर, हो सकता है कि बोर्ड एग्जाम में यही पैसेज आ जाए। तो यहां से 10 मार्क आपका यहां से क्लियर हो जाएगा और अगर आप लोग अच्छे से लिख दोगे तो आपको 9 मार्क मिल जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ आपका देखो सेक्शन बी लिखा हुआ है राइटिंग, ठीक है, और यहाँ आपको पहले 4 मार्क का क्वेश्चन मिलेगा। यहाँ आपको 2 ऑप्शनल है, दोनों में से किसी एक को करना है। लिखा है write a letter to your friend to invite him on your birthday party, यानी कि अपने बर्थडे पार्टी पर किसको इन्वाइट करना है, अपने फ्रेंड्स को। अगर आप इसे 4 नंबर का लेटर लिखते हो तो अच्छी बात है, या फिर एप्लीकेशन आप लिख दो, write an application to your principal for using transfer certificate, ठीक है, सर्टिफिकेट। तो यहाँ आपको इसको लिखना है या इसको, दोनों में से किसी एक को लिखोगे 4 मार्क आपको मिल जाएगा। तो यहाँ लेटर और एप्लीकेशन आप लोग सीख लेना लिखना, मैं आपको बता दूंगा, इसका भी एक वीडियो लाऊंगा और इसका भी, और आपका दोनों वीडियो में ये सारे समाप्त हो जाएंगे, जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसे भी बता दिया जाएगा, ठीक है। आगे देखो आपसे क्या पूछ रहा है, यहाँ देखो ये आपका है एस्से, एस्से टाइप का। देखो पहले यहाँ लिखा हुआ है write a report on Republic Day celebration in your college, ठीक है। आपको 60 से 80 वर्ड्स में लिखना है। यहाँ थोड़े आपके पॉइंट्स दिए हुए हैं, इन पॉइंट्स पर आप डिस्कस करो। यहाँ लिखा हुआ है, अ, school decoration, flag hoisting and ceremony and आपका यहाँ देखो cultural programme and speech by principal and other, ठीक है, एंड स्वीट डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। तो यहाँ अगर आप इन सारे पॉइंट्स पर डिस्कस कर लोगे तो आपको 6 मार्क मिल जाएगा। अगर आप ये नहीं जानते हो तो यहाँ ये आपका बिल्कुल ऐसे ही, ऐसे ही लगेगा, लेकिन आपका नाम आर्टिकल से आएगा, write an article on, uh, importance of, या फिर आपका लिखा हुआ है मॉर्निंग वॉक इन अबाउट 60 से 80 वर्ड्स। मॉर्निंग, uh, आपका मॉर्निंग वॉक के बारे में आपको लिखना है, क्यों इंपॉर्टेंट है। यहाँ आपको देखो इंट्रोडक्शन लिखना है, फ्रेश एयर लिखना है, keep active and happy all day and good for studies and calculation, ठीक है। अ, यहाँ अब देखो, यहाँ आपको इन पॉइंट्स पर डिस्कस करना है। देखो ये पॉइंट्स जो है आपको एस्से में मिलता था ना, और ये एस्से के टाइप का है। अगर आप 60 से 80 वर्ड्स में लिख दोगे तो 6 मार्क आपको मिल जाएगा। तो आप इंट्रोडक्शन अच्छे से लिखो, फिर फ्रेश एयर लिखो, सब कुछ आप लिख सकते हो, बहुत ज़्यादा ईजी है, ठीक है। तो यहाँ आपको ये 6 मार्क देगा, तो काफ़ी ज़्यादा ईजी है पेपर। अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से सॉल्व करोगे तो फिर आप लोग समझ जाओगे। यहाँ देखो अब आपका सेक्शन सी आ गया है ग्रामर का, और यहाँ 4 नंबर लिखा हुआ है choose the correct option to the, uh, to answer the following question. 5 number का आपका ऑब्जेक्टिव आएगा, पहले ये नहीं था लेकिन अब आपका ये 5 नंबर का ऑब्जेक्टिव भी पूछा जाएगा। यहाँ लिखा हुआ है the old man came to me, तो यहाँ आपको आइडेंटिफाई द एडजेक्टिव, यानी कि एडजेक्टिव आपको पहचानना है, विशेषता। तो यहाँ आपके पास 4 ऑप्शंस हैं, दा है या केम है या मैन है या ओल्ड है। काफ़ी ज़्यादा इजी है एडजेक्टिव पहचानना, जो इनकी विशेषता होती है जैसे ओल्ड, ठीक है। अब आप ऐसे आप लोग सॉल्व करना, यहाँ लिखा है ही इज, अ, ये हार्ड वर्किंग मैन। अब यहाँ आपको वर्ब पहचानना है भाई, वर्ब आप लोग इसमें पहचानो आखिर क्या हो सकता है, बहुत ज़्यादा ईजी है, 1 मार्क आपको मिल जाएगा। फिर आगे देखो तीसरा नंबर लिखा हुआ है, तीसरा नंबर आपसे पूछ रहा है the noun from, uh, the of strong is, यहाँ आपको यहाँ 4 ऑप्शंस में से भरना है, अब जो सही है वो आप लोग करो। चौथा नंबर लिखा है ही worried, he is worried the examination, यहाँ आपको एक प्रीपोजिशन भरना है, टाइप का प्रीपोजिशन टाइप का है वो। फिर यहाँ आप लोग देखो पांचवा नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है, यहाँ आपको change into the past perfect, इसे आपको पास्ट परफेक्ट में चेंज करना है, ठीक है। तो पास्ट परफेक्ट में आप लोग चेंज कर लेना, काफ़ी ज़्यादा इजी है, कुछ है नहीं, बहुत इजी है। तो यहाँ आपको 5 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप का, और हर एक क्वेश्चन 1 मार्क का रहेगा और आपको 5 मार्क मिल जाएगा। तो यहाँ से English में अब ये ऐड कर दिया गया है, पहला ऐसा नहीं आता था, लेकिन अब आपको ऐसे ही पेपर देखने को मिलेगा। फिर यहाँ देखो पहले आपसे 2 नंबर का आता था डायरेक्ट इनडायरेक्ट, लेकिन अब आपको 1 नंबर का देखने को मिलेगा। देखो पांचवा लिखा हुआ है change the following As directed in the brackets, यानी कि आप ब्रैकेट में लिखा हुआ है जिसमें आपको चेंज करना है। पहला, Hari said to me why did you do it, इसे आपको चेंज इनटू इनडायरेक्ट में चेंज करना है। आपका इंट्रोगेटिव है और आप जानते हो कि ये आपका डब्ल्यू एच टाइप का इंट्रोगेटिव है। ये आपका यहाँ इफ या वेदर का प्रयोग नहीं किया जा रहा है, डायरेक्ट why ही बन जाएगा कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर। तो आप इसे सॉल्व करना काफ़ी ज़्यादा ईजी है, अगर आप थोड़ा सा माइंड लगाकर सॉल्व करोगे तो बन जाएगा। दूसरा क्वेश्चन लिखा हुआ है who is writing a letter, इसको आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है, बाई हुम लगाकर आप इसे भी सॉल्व कर सकते हो। फिर यहाँ देखो तीसरा नंबर लिखा है punctuate the following using capital letter wherever necessary, तो यहाँ आपको पंचुएशन सॉल्व करना है। लिखा हुआ है Shikha said to her friend why had you not come to school yesterday, तो इसको पंचुएशन को अगर आप सॉल्व करोगे तो यहाँ से एक मार्क आपको मिल जाएगा। पहले दो मार्क का आता था लेकिन अब आपको एक एक मार्क दिया जाएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन है फ्रेम ये correct sentence by reordering sentence, यानी कि द वर्ड्स, यानी कि रीऑर्डर करना है, इसको आपको व्यवस्थित करना है, ठीक है। और यहाँ लिखा हुआ was great palace this king ये ब्यूटीफुल बाय बिल्ड, तो इसको आपको बढ़िया से करना है, रीऑर्डर करना है, ठीक है। फिर यहाँ देखो पहले ये आपका आता था दो और दो आता था एक मार्क का, लेकिन अब एक ही आएगा एक मार्क का, ठीक है। क्या लिखा हुआ है complete the spelling of the following words, यहाँ आपको इसको भरना है। क्या भरा जाएगा आपके बुक में होगा, अगर आप अच्छे से पढ़े होंगे तो फिर जानते होंगे। अब यहाँ देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे पांच नंबर का पूछेगा, पहले चार मार्क का आता था, अब आपको ये देखने को मिला है पांच मार्क का। तो थोड़ा सा आप लोग सेंटेंस बनाना सीखिएगा। जैसे प्रकृति जो है एक जीवित शक्ति है और वह अपने शांत और सुंदर रूप में हमारे चारों ओर विद्यमान है। जब हम प्रकृति के नियम तोड़ते हैं तो यह उग्र हो जाती है और प्रकृति का संरक्षण एवं सम्मान करना हमारा नैतिक दायित्व है और हमें प्रतिदिन कुछ समय प्रकृति के संपर्क में अवश्य बिताना चाहिए। इसको आप लोगों को ट्रांसलेट करना है English में, आपको पाँच मार्क मिलेगा और अगर आप ध्यानपूर्वक ट्रांसलेट कर लोगे तो पाँच मार्क आपको मिल जाएगा। पाँच में से चार मार्क या आपको चार में आधा मार्क पाँच में काट लेगा बस, और आपको फुल देगा अगर सही करोगे तो। फिर यहाँ देखो आपका लिखा हुआ है डी लिटरेचर, यानी कि जो आपने पढ़ा है लिटरेचर, ठीक है। अब देखो यहाँ का पैसेज है जो आपके बुक में प्रोज में है। यहाँ देखो विथ ये certifies impression he regarded the field of ripe corn with it flower dropped in a certain of rain. अब बताओ ये किस चैप्टर से लिया गया है। अगर आप नहीं जानते हो तो English में आपने कुछ तैयारी नहीं की है, क्योंकि इसको मैंने ऑलरेडी पढ़ाया है।
तो यहाँ आप लोग देखो आपको दो दो मार्क का दो क्वेश्चन मिलेगा और ये आपका लेंचो वाला चैप्टर है ए लेटर टू गॉड, और जिसके लेखक हैं जी एल फ्यूंट्स। तो इसको मैंने पढ़ाया है और ये पैसेज भी मैंने पढ़ाया है, ठीक है, इसीलिए मैंने पूछा। अगर आप पढ़ते हो डेली तो फिर आप जानते होंगे। यहाँ आपको दो दो मार्क का ये पैसेज देखने को मिलेगा। फिर यहाँ देखो आपको मिलेगा answer one of the following question साठ वर्ड्स, आपको साठ वर्ड में इसका आंसर देना है। ओके, तो अब आप लोग बताओ, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ अब देखो ये आपका चार मार्क का है, किसी एक को देना है, किसी एक का आंसर लिखा हुआ है हाई, how did Mandela आपका younger for the freedom change his life. And अगर आपको ये नहीं आता तो यहाँ आपको अन्य फ्रैंक का आपको चरित्र चित्रण करना है, कैरेक्टर स्केच, ठीक है। तो यहाँ आपको चार मार्क मिल जाएगा, किसी एक को करना है, साठ वर्ड का आपको इसका आंसर लिखना है। नाइन नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, नाइन नंबर कि answer any two of the following question in पच्चीस वर्ड्स। आपको पच्चीस वर्ड्स में आंसर देना है, ये साठ वर्ड में देना है, बट ये वाला जो आप लोगों का है ये पच्चीस ही वर्ड्स में देना है, लेकिन दो का देना है। जैसे यहाँ लिखा हुआ है describe any two tourist palace of Coorg, ठीक है, तो यहाँ आपको दो मार्क मिल जाएगा। और अगर आपको ये नहीं आता तो इन दोनों में से किसी एक का दोगे आपको मिल जाएगा। तो अगर आप पहला करते हो दूसरा तो फिर आपको चार मार्क मिल जाएगा। कोई भी करो, इन तीन में से कोई दो करना है, तो चूजिंग है, अगर आप कर लोगे तो अच्छी बात है। फिर यहाँ देखो आपको मैचिंग द वर्ड्स मिलता है तीन मार्क का, पहले चार मार्क का आता था, अब ये तीन मार्क को आपको देखने को मिलेगा, तीन मार्क का, ठीक है। Match the words column list A और लिस्ट बी में आपको इस मैचिंग करना है, तो मैचिंग अगर आप जानते होंगे तो फिर कर लोगे। यहाँ से एक मैचिंग एक मार्क का रहेगा, ठीक है। अब देखो यहाँ आपको read the following text the and answer question, यहाँ आपको ये आपका क्या है बताओ, स्टेंजा है, ठीक है। पोएट्री में the way a crow swoop down on me the dust of snow from hemlock tree, तो यहाँ इन दोनों का आप लोगों को आंसर देना है, इन दोनों का, और फिर आपको दो दो मार्क यानी कि चार मार्क मिल जाएगा। यहाँ अब आपको मिलता है भाई सेंट्रल आइडिया लिखो या फिर एक पोयम लिखना है, आपके बुक में जो पोयम दिया हुआ है, या फिर आप a tiger in the zoo या फिर द ट्रीज पर आपको एक सेंट्रल आइडिया दोनों में से किसी एक पर लिखना है। I hope कि आप लोगों को यही बेटर लगेगा कि आप लोग चार लाइन की एक पोयम तैयार कर लो जो do not copy on the lines given this question bank. जैसे ये आपका इसको कॉपी नहीं करना है, ये आपके क्वेश्चन बैंक में दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये भी हो चुका है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपका क्या कह रहा है, answer two of the following question in पच्चीस वर्ड्स, आपका चार नंबर का रहेगा। यहाँ आपका तीन क्वेश्चन है, ये आपका शॉर्ट स्टोरीज में है यानी कि सप्लीमेंट्री में से है। सप्लीमेंट्री में से आपको ये तीन क्वेश्चन मिलेगा, इनमें से किसी दो का आंसर देना है, ठीक है।
समझ में आया? तो यहाँ आपको समझ में आ गया होगा। ये आपको तीन क्वेश्चन में से किसी दो का देना है, या फिर आप इन दोनों क्वेश्चन में से, यहाँ देखो आप लिखा हुआ है आंसर आपको देना है साठ वर्ड में, यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन है। यहाँ आपको give a character sketch of Bholi, यानी कि अगर आप इसको कर दोगे अच्छे से चित्रण तो आपको चार मार्क मिल जाएगा, या फिर आप इसका करोगे, ठीक है, how do how did and Ebright discover an unknown ancient harmonies, ठीक है, तो यहाँ अगर आप इसे करोगे तो चार मार्क मिल जाएगा। तो दोनों में से किसी एक को करना है, चार मार्क आपको मिल जाएगा। फिर यहाँ देखो आपको क्या मिलेगा, यहाँ आपको देखो यहाँ दो मार्क का आपको ट्रू फॉल्स मिलेगा, सॉल्ट आपका स्टोरी में से यानी कि सप्लीमेंट्री में से, ये आपका ट्रू है फॉल्स है, यहाँ आपको बताना है और आपको दो मार्क मिल जाएगा, ठीक है। ट्रू फॉल्स पहले आपका ज़्यादा आता था लेकिन अब आपको दो मार्क देखने को मिलेगा। वी नंबर है आपको यहाँ आपका इसमें से कोई एक सही है जो कि देख सकते हो ग्रिफिन वाज ये, अब आपका जो सही है इन चारों में से शॉपकीपर था या लैंड लॉर्ड था या साइंटिस्ट था या फिर क्लियरी मैन था। और दूसरा आपसे पूछ रहा है रामलाल एल्डेस्ट डॉटर वाज, अब यहाँ आपको रामलाल किसका एल्डेस्ट डॉटर था फिर आपको बताना है, ठीक है। तो इतना आपका ये था पूरा English का मॉडल पेपर, ठीक है, इतना ही आपसे English में क्वेश्चन पूछा जाएगा। ओके, तो ये है हमारा English का मॉडल पेपर और इतना आपका सत्तर मार्क का क्वेश्चन है, आपका क्वेश्चन इतना ही पूछा जाएगा। और आप इसे ज़रूर घर पर सॉल्व करना, सॉल्व ज़रूर करना, फिर आप लोग देखना आप लोग सत्तर में से कितना मार्क कर पाते हो, ठीक है। और इसका सॉल्यूशन भी जल्द ही प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इस वीडियो को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल पर नया हो सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपने हिंदी का जो हिंदी सब्जेक्ट है उसका मॉडल पेपर एंड अगर आपने मैथ का इसका मॉडल पेपर नहीं देखा है तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, दोनों का मॉडल पेपर आपको देख लेना है, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं, इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल पर नया हो सब्सक्राइब कर लेना। चलो फिर मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।